चलिए फ्रेंड, आज का जो अपना टॉपिक है Emergency Stop Valve यानी E S V को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स E S V का वर्किंग प्रिंसिपल समझने के लिए मैंने यहाँ पे एक ड्राइंग किया है। इस ड्राइंग की मदद से हम लोग अच्छे से डिटेल से इसका वर्किंग प्रिंसिपल को समझेंगे। तो फ्रेंड्स यह क्या है हमारा Emergency Stop Valve, यानी फ्रेंड्स यह एक ऐसा स्टॉप valve है जो कि किसी भी इमरजेंसी कंडीशन में स्टीम का सप्लाई को क्या कर देता है, स्टॉप कर देता है। तो फ्रेंड्स यह जो valve है कहां पे इंस्टॉल किया जाता है, तो इस valve की अगर इंस्टॉलेशन की बात करेंगे तो टरबाइन का जहां पे हमारा टरबाइन के अंदर जो स्टीम इन होता है फ्रेंड्स वहीं पे जस्ट ये लगा रहता है। यानी फ्रेंड्स यह valve का मेन पर्पस क्या हो गया कि टरबाइन के अंदर जो हमारा स्टीम का सप्लाई कब हमको देना है और कब हमको इंटरप्ट करना है उसके लिए हम लोग इस valve का यूज करते हैं। यानी फ्रेंड्स यह जो valve है Emergency Stop Valve है, ये हंड्रेड परसेंट ओपन और हंड्रेड परसेंट क्लोज valve है। यानी फ्रेंड्स इस valve को रेगुलेट करने के लिए, ओपन करने के लिए हम लोग हाइड्रोलिक सिस्टम का यूज करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए यहां पे जैसे हमारा यह valve ओपन रहेगा तो हमारा स्टीम जो है फ्रेंड्स टरबाइन के अंदर इन करेगा। और फ्रेंड्स किसी भी इमरजेंसी कंडीशन में या हम लोग इस स्टॉप valve को जैसे बंद कर देंगे तो हमारा जो स्टीम का सप्लाई है टरबाइन के अंदर क्या होगा, इंटरप्ट होगा। यानी फ्रेंड्स किसी भी इमरजेंसी कंडीशन में यह valve क्या होता है हमारा बंद हो जाता है। ठीक है, तो बंद होने से क्या होगा फ्रेंड्स, इंस्टेंटली हमारा जो स्टीम का सप्लाई है टरबाइन को क्या होता है, इंटरप्ट कर देता है। अभी हम लोग इसके कंपोनेंट समझ लेते हैं कि क्या क्या कंपोनेंट्स है और यह कैसे काम करता है उसको समझ लेते हैं। तो फ्रेंड्स E S V की अगर बात किया जाए तो यह मेनली दो पार्ट में डिवाइड होता है। एक हमारा होता है फ्रेंड्स स्टीम सप्लाई सिस्टम और दूसरा होता है हमारा hydraulic cylinder. क्योंकि फ्रेंड्स इस स्टॉप valve को हम लोग ऑपरेट करने के लिए, ओपन करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, किसी हाइड्रोलिक सिस्टम का यूज करते हैं। तो फ्रेंड्स इसके पास क्या होगा, एक hydraulic cylinder होगा। तो इधर क्या है हमारा hydraulic cylinder, जो रेड वाला दिख रहा है फ्रेंड्स वो क्या है हमारा hydraulic cylinder, और जो ये आपको ब्लैक पार्ट दिख रहा है वो क्या है हमारा स्टीम सप्लाई सिस्टम। तो फ्रेंड्स यह जो हमारा स्टीम सप्लाई सिस्टम और ये क्या है हमारा hydraulic cylinder को कनेक्ट करने के लिए क्या होता है हमारा एक कनेक्शन पीस होता है। तो फ्रेंड्स अभी हम लोग देख लेते हैं पहले स्टीम सप्लाई सिस्टम में क्या क्या होता है। तो फ्रेंड्स यह जो आपको रेड कलर दिख रहा है इसको हम लोग बोलते हैं सीट। क्या होता है, valve सीट है, यानी इसी पे हमारा valve क्या आता है, स्टे करता है। यानी यह जो दिख रहा है फ्रेंड्स आपको ग्रीन कलर वाला, यह क्या है फ्रेंड्स हमारा valve है। देखिए फ्रेंड्स बैठा हुआ है, यानी अभी जो हमारा E S V जो दिख रहा है यह हमारा स्टॉप कंडीशन में है।
valve सीट पर valve.
और फ्रेंड्स यहां से जो दिख रहा है मैं लिखा हूं लाइव स्टीम, यानी फ्रेंड्स यहां से हमारा स्टीम जो है एंटर करता है। तो फ्रेंड्स ये ये जो आपको दिख रहा है फ्रेंड्स यहां पे, यह क्या है फ्रेंड्स हमारा स्ट्रेनर है। ठीक है, यह क्या है फ्रेंड्स हमारा स्ट्रेनर, यानी जो स्टीम है फ्रेंड्स सबसे पहले हमारा स्ट्रेनर को मतलब स्ट्रेनर से पास होते हुए हमारा इस चेंबर में आता है। ठीक है, तो फ्रेंड्स जब ये हमारा valve पीछे की तरफ रहेगा, ये जो ग्रीन कलर है जो फ्रेंड्स ये यहाँ पे रहेगा, तो हमारा क्या है पीछे की तरफ जब जाएगा तो हमारा ये यहाँ पे आ जाएगा, यानी ये valve हमारा ओपन होगा। उस कंडीशन में हमारा स्टीम जो है इधर टरबाइन के अंदर इन करता है। तो फ्रेंड्स जैसे हमारा ये valve ओपन होगा, यहां से अगर आप देखेंगे इस साइड से देखेंगे फ्रेंड्स तो आपको यहाँ पे थ्रॉटल valve दिखेगा, यानी टरबाइन के अंदर डायरेक्ट स्टीम हमारा जो है यहीं से इन करता है। जब ये खुलेगा तो हमारा स्टीम टरबाइन के अंदर इन करता है।
तो फ्रेंड्स देखिए, अगर हमारा ये बंद कंडीशन में है और फ्रेंड्स हमारा मान लीजिए कि स्टीम जो है फ्रेंड्स अगर बंद कंडीशन है स्टॉप, तो हमारा यहाँ पे क्या है स्टीम कुछ ना कुछ अवेलेबल रहेगा। जब हम एम एस एस बी खोल देंगे तो यहाँ पे हमारा कुछ ना कुछ स्टीम का एंट्री रहेगा। तो फ्रेंड्स होता क्या है कि यहाँ पे तो हम लोग सीलिंग प्रोवाइड करते ही हैं, लेकिन फ्रेंड्स कुछ अमाउंट में स्टीम जो है हमारा लीक होने लगता है। तो फ्रेंड्स जो हमारा लीक स्टीम है उसको हम लोग क्या करते हैं, यहाँ से एक ड्रेन पॉइंट दे देते हैं फ्रेंड्स। तो इस चेस्ट से हमारा क्या होता है, लीक स्टीम क्या होता है, ड्रेन हो जाता है। यानी फ्रेंड्स जो हमारा स्टॉप कंडीशन में जो हमारा स्टीम यहाँ पे रहेगा उसके वजह से जो भी यहाँ पे लीकेज होगा उसको हम लोग क्या करते हैं, इस लीक स्टीम ड्रेन से हम लोग उसको ड्रेन कर देते हैं, एटमोस्फियर में नीचे ड्रेन कर देते हैं। और फ्रेंड्स यह जो आपको ब्लैक कलर दिख रहा है इसको हम लोग बोलते हैं valve कवर या valve बॉडी। और फ्रेंड्स यहाँ पे क्या रहता है, हमारा बूस रहता है, यहाँ पे बूस रहता है। यानी यह जो रेड वाला है फ्रेंड्स, यह रेड वाला क्या है हमारा इस valve का spindle है। और यह जो ब्लू कलर दिख रहा है फ्रेंड्स, यह क्या हमारा piston रॉड है। फ्रेंड्स यह क्या हमारा रेड वाला, यह spindle है और इस spindle के ऊपर क्या है फ्रेंड्स हमारा valve को माउंट किया हुआ है। तो फ्रेंड्स ये जो हमारा spindle है यह क्या करता है, रेड वाला हमारा आगे पीछे आगे पीछे मूव करता है। यानी फ्रेंड्स अभी जो हमारा spindle का कंडीशन है वो क्या है, सबसे टॉप मोस्ट कंडीशन में है। इस कंडीशन में क्या है फ्रेंड्स, देखिए ये हमारा valve सीट है और valve सीट पे हमारा valve क्या है पूरा आके बैठा हुआ है। यानी फ्रेंड्स अभी हमारा जो valve है वो क्या है, क्लोज कंडीशन में। लेकिन जैसे हम लोग इस spindle को रेड वाले को पीछे की तरफ मूव करेंगे, ठीक है, किसी भी मेथड से हम लोग जब पीछे की तरफ मूव करेंगे तो यह जो valve है फ्रेंड्स हमारा ये भी पीछे की तरफ आएगा। और ये कहां तक मैक्सिमम आ सकता है, तो फ्रेंड्स यहां तक आ सकता है, ठीक है, यहां तक हमारा valve आएगा। तो जब हमारा valve पीछे की तरफ आएगा तो हमारा ये जो spindle है वो क्या, मतलब कि spindle पीछे की तरफ जा रहा है तो हमारा valve क्या है ओपन हो जाएगा। उस कंडीशन में फ्रेंड्स हमारा क्या है, यहां से स्टीम जो है इन करेगा, सबसे पहले स्ट्रेनर में जाएगा, उसके बाद हमारा ये पैसेज खुल जाएगा और फिर हमारा ये टरबाइन में एंटर कर जाएगा। तो फ्रेंड्स ये जो हमारा spindle valve है इसको मतलब रेगुलेट करने के लिए, ओपन या क्लोज करने के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं फ्रेंड्स, तो hydraulic cylinder यूज करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने अभी बताया कि यह क्या हमारा piston रॉड है, इसके बारे में अभी हम लोग समझेंगे। तो फ्रेंड्स ये हमारा piston रॉड और ये valve spindle को कनेक्ट करने के लिए, क्योंकि फ्रेंड्स हम लोग जो ऑपरेट करते हैं इस piston को ऑपरेट करते हैं, यानी piston को आगे पीछे करवाते हैं with the help of oil. तो फ्रेंड्स जैसे हम लोग इस piston को आगे करेंगे, यानी piston के साथ साथ हमारा piston रॉड भी आगे की तरफ जाएगा। तो फ्रेंड्स जब ये आगे जाएगा तो ये भी हमारा क्या होगा, इधर के जाएगा। कब जाएगा, जब हम लोग इसको दोनों को जोड़ देंगे। तो फ्रेंड्स ये जो हमारा valve spindle और ये piston रॉड को कनेक्ट करने के लिए हम लोग एक कनेक्शन यूज करते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं फ्लेक्सिबल ज्वाइंट। यानी इन दोनों को क्या करते हैं, जोड़ देते हैं, जिसकी वजह से जब हम लोग इसको पीछे की तरफ ले जाएंगे तो ये हमारा valve भी पीछे की तरफ साथ साथ मूव करेगा। तो देखिए फ्रेंड्स ये हो गया। इधर क्या है फ्रेंड्स, हमारा hydraulic cylinder है। तो अभी hydraulic cylinder के कंपोनेंट्स के बारे में हम लोग थोड़ा सा समझ लेते हैं कि क्या क्या होता है। तो देखिए फ्रेंड्स, यह जो आपको रेड वाला जो दिख रहा है फ्रेंड्स, इसको हम लोग बोलते हैं क्या, सिलेंडर बॉडी। यह क्या हमारा सिलेंडर बॉडी है। और फ्रेंड्स यह जो आपको ब्लैक कलर दिख रहा है, ये ये ब्लैक कलर जो दिख रहा है फ्रेंड्स, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, piston. ये क्या होता है, हमारा piston होता है। और piston के अंदर देखिए फ्रेंड्स आपको क्या दिख रहा है, स्प्रिंग दिख रहा होगा। यह क्या हमारा स्प्रिंग है, ठीक है। और फ्रेंड्स ये ब्लैक कलर जो आपको दिख रहा है इसको हम लोग बोलते हैं स्प्रिंग कैप। यानी फ्रेंड्स जैसे हम लोग इसको आगे की तरफ लाएंगे तो ये जो कैप है यह क्या होगा, इसके अंदर बंद हो जाएगा। यानी स्प्रिंग उस कंडीशन में क्या होगा, पूरा कंप्रेस। जब हम लोग इसको पीछे की तरफ पीछे से धक्का देंगे तो यह क्या होगा, पूरा बंद हो जाएगा। यानी यह जो कैप जो कैप है फ्रेंड्स इसके अंदर फिट हो जाएगा और स्प्रिंग क्या होगा, पूरा कंप्रेशन फोर्स में आ जाएगा। और फ्रेंड्स यह जो आपको दिख रहा है ग्रीन कलर का, इसको हम लोग बोलते हैं piston डिस्क। यह क्या है फ्रेंड्स, हमारा piston डिस्क है। तो और देखिए फ्रेंड्स यहां पे आपको दिख रहा होगा तीन पॉट दिख रहा होगा। एक हमारा ऑयल पॉट है फ्रेंड्स, एक हमारा ट्रिप ऑयल पॉट है, एक हमारा ड्रेन ऑयल पॉट है, एक हमारा स्टार्टअप ऑयल पॉट है। तो फ्रेंड्स अभी हम लोग इसका फंक्शनिंग समझेंगे और यह भी देखेंगे कि हमारा ये ट्रिप ऑयल कहां से आता है और हमारा ये स्टार्टअप ऑयल कहां से आता है। फ्रेंड्स जब हम लोग E S V के पीछे साइड से देखेंगे तो देखिए फ्रेंड्स यहां पे भी आपको एक ऑयल का सप्लाई दिया हुआ रहता है। और फ्रेंड्स सिलेंडर के अंदर यह जो ब्लू आपको दिख रहा है इसको हम लोग बोलते हैं फ्रेंड्स टेस्ट piston. और फ्रेंड्स यहां पे हमारा लगा रहता है एक प्रेशर गेज, यानी ये जो हमारा टेस्ट piston है और ये सिलेंडर का जो बॉडी है इसके बीच का जो प्रेशर दिखाने के लिए हम लोग प्रेशर गेज यहां पे लगाते हैं। तो फ्रेंड्स इसका क्या फंक्शनिंग है इसके लिए मैं सेपरेट वीडियो बनाऊंगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड्स यहां पे एक चीज और छूटा है, ये वाला, ये हमारा जो कोन है फ्रेंड्स, ये जो कोन टाइप का दिख रहा है इसको हम लोग बोलते हैं ऑयल रिटेनिंग कोन। यह क्या हमारा ऑयल रिटेनिंग कोन होता है। जैसे फ्रेंड्स यहां से हमारा स्टीम एस्केप करता है उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, एक ड्रेन लगा देते हैं। वैसे ही इन केस ऑफ अगर हमारा ये यहाँ पे तो सीलिंग प्रोवाइड करते ही हैं, लेकिन कभी हमारा क्या होता है फ्रेंड्स यहाँ पे अगर ऑयल का लीक हो गया तो फ्रेंड्स यहां से हमारा ऑयल क्या होता है फ्रेंड्स, ड्रेन हो जाता है। ये भी हम लोग एटमॉस्फेयर में ऐसे ही ड्रेन कर देते हैं। तो फ्रेंड्स यहां से लीकेज का तो चांस नहीं रहता है, लेकिन फिर भी ये चीज क्या है प्रोवाइड कर दिया गया है। और इसको ऑयल रिटेनिंग यानी जो भी ऑयल आएगा फ्रेंड्स इस इधर पास नहीं होने देगा, ये कौन है इसी के अंदर मतलब ले लेगा और यहां से हमारा क्या कर देगा, नीचे ड्रेन कर देगा। इसीलिए हम लोग ऑयल रिटेनिंग कोन बोलते हैं। तो फ्रेंड्स अभी हम लोग समझते हैं कि ये जो हमारा ट्रिप ऑयल और जो हमारा स्टार्टअप ऑयल है वो कहां से आता है और कैसे जनरेट होता है, तो उसके बारे में हम लोग अभी स्टडी कर लेते हैं। फ्रेंड्स इस डायग्राम की मदद से हम लोग ऑयल लुब्रिकेशन सिस्टम के बारे में डिस्कस किए थे। अगर अभी तक यह वीडियो नहीं देखे होंगे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस वीडियो का लिंक दे दूंगा, प्लीज उस वीडियो को देख लीजिएगा। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में हम लोग डिस्कस किए थे यह जो ब्लैक कलर आपको दिख रहा है यह क्या हमारा एम ओ टी है, यानी मेन ऑयल टैंक है। यहीं पे हमारा सारा ऑयल रहता था फ्रेंड्स। इसको हम लोग क्या करते हैं, इस पंप की मदद से हम लोग क्या करते थे, ऑयल को सक करके एक हाई प्रेशर से डिलीवर करते थे। तो फ्रेंड्स जो हम लोग पंप यूज करते हैं वो क्या क्या था, एक हमारा ए ओ पी यानी ऑक्सिलरी ऑयल पंप और दूसरा हमारा एम ओ पी यानी मेन ऑयल पंप। तो फ्रेंड्स इस पंप की मदद से ऑयल हमारा हाई प्रेशर से एक हेडर में हम लोग डिस्चार्ज करते थे, जिसको हम लोग बोलते हैं ऑयल हेडर। फ्रेंड्स इस हेडर से जो हमारा ऑयल है दो पार्ट में डिवाइड होता था, एक हमारा चला जाएगा फ्रेंड्स लुब्रिकेशन सिस्टम के लिए और दूसरा देखिए फ्रेंड्स इधर हमारा जाता है गवर्निंग ऑयल सिस्टम के लिए। तो फ्रेंड्स इस लाइन में जो हमारा प्रेशर होगा, अगर कंट्रोल ऑयल जितना प्रेशर मेंटेन करना उतना है तो ठीक है, नहीं तो हम लोग क्या करेंगे फ्रेंड्स एक और एडिशनल यहाँ पे पंप लगाएंगे जिसको हम लोग बोलते हैं ए सी ओ पी यानी ऑक्सिलरी कंट्रोल ऑयल पंप। तो फ्रेंड्स यह पंप क्या करेगा, इसका प्रेशर इंक्रीज करेगा, यानी कंट्रोल ऑयल का प्रेशर इस पंप को चालू करने से हमारा डिजायर्ड प्रेशर आ जाएगा। तो फ्रेंड्स अभी हम लोग देखते हैं यह ऑयल कहां कहां जाता है। हमारा स्टार्ट होता है गवर्निंग ऑयल सिस्टम। तो फ्रेंड्स गवर्निंग ऑयल सिस्टम के लिए मैं ऑलरेडी वीडियो अपलोड किया हूं, अगर अभी तक नहीं देखे होंगे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस वीडियो का भी लिंक मैं दे दूंगा। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे जो हमारा प्रेशर है, इस लाइन में जो प्रेशर है वह कितना है, ten K G per centimetre square pressure है, यानी कंट्रोल ऑयल का प्रेशर हमारा यहाँ पे मेंटेन है। तो फ्रेंड्स यहाँ से सबसे पहले हमारा ऑयल कहाँ जाता है, देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा एक्यूमुलेटर लगा हुआ है। तो एक्यूमुलेटर के लिए भी मैं वीडियो अपलोड किया हूं, इसका भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा कि ये कैसे फंक्शन करता है, क्या इसका प्रिंसिपल है, ठीक है। फ्रेंड्स यहां से हमारा जाता है देखिए यह फिल्टर के पास, जिसको हम लोग बोलते हैं ड्यूप्लेक्स फिल्टर। तो जो भी इंप्योरिटीज है वो यहाँ पे ट्रैप कर लेते हैं। और फ्रेंड्स इसके बाद जो आउटलेट होता है ये फिल्टर के आउटलेट में देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे जस्ट एक हमारा एस ओ वी लगा हुआ रहता है, जिसको हम लोग बोलते हैं मेन ट्रिप एस ओ वी। यानी फ्रेंड्स अगर इसका नंबर कोडिंग की बात करेंगे तो इसका कोडिंग होता है friends double two double two, ये वेल डिजाइन के अकॉर्डिंग है फ्रेंड्स, ठीक है। और यहां से ट्रिप एस ओ वी से जस्ट हमारा फ्रेंड्स दो पार्ट में डिवीजन होता है ऑयल, एक हमारा चला जाता है आई टू एच कन्वर्टर में, जिसका आउटलेट जो है फ्रेंड्स सेकेंडरी ऑयल आउटपुट मिलता है और वो हमारा जाता है एक्चुएटर को ऑपरेट करने के लिए। तो ये हमारा दूसरा लाइन हो गया। और फ्रेंड्स एक हमारा ये ट्रिप एस ओ वी से आउटलेट में देखिए फ्रेंड्स एक लाइन हमारा गया है जो कि हम लोग बोलते हैं ट्रिप लीवर, ट्रिप लीवर में जाता है। अगर फ्रेंड्स इसका नंबर कोडिंग की बात करेंगे तो डबल टू फाइव जीरो, आपको जब गवर्निंग कंसोल बोर्ड में जाएंगे तो फ्रेंड्स आपको दिखेगा डबल टू फाइव जीरो, जिसको हम लोग बोलते हैं trip lever. Double two five zero यानी ट्रिप लीवर से जो हमारा ऑयल आउटलेट है फ्रेंड्स देखिए ये कहां जाता है, यहां से दो पार्ट में डिवीजन होता है। एक हमारा क्या है फ्रेंड्स, देखिए एस ओ लिखा हुआ यानी स्टार्टअप ऑयल है फ्रेंड्स जो कि ई एस वी के पीछे की तरफ जाता है, और फ्रेंड्स दूसरा क्या है हमारा ट्रिप ऑयल जो कि हमारा ई एस वी के आगे की तरफ जाता है। तो फ्रेंड्स अगर इस एस ओ वी की अगर हम लोग कोडिंग की बात करें तो जो हमारा कंसोल बोर्ड के पास आप जाके देखेंगे तो यहाँ पे जो हमारा स्टार्टअप ऑयल है फ्रेंड्स उस पे कोडिंग जो है वो ट्रिपल टू वन लिखा हुआ रहता है, और फ्रेंड्स जो हमारा trip oil S O V जो है उसके ऊपर जो लिखा रहेगा ट्रिपल टू जीरो लिखा हुआ रहता है। तो फ्रेंड्स अभी हम लोग चलिए अभी ब्रॉड वे में देखेंगे कि कैसे हमारा ये जो ट्रिप ऑयल है या स्टार्टअप ऑयल है कैसे फंक्शन करता है, इसका डायरेक्शनल कंट्रोल valve का डायग्राम भी देखेंगे कि कैसा होता है और कैसे हमारा इस ई एस वी को ऑपरेट करता है, यानी ओपन करता है। और देखिए फ्रेंड्स, जब हम लोग E S V को टेस्टिंग के लिए, जो टेस्टिंग डिवाइस के लिए जो हम लोग ऑयल यूज करते हैं, उसके लिए फ्रेंड्स हम लोग यहां से यानी कंट्रोल ऑयल का एक लाइन ले लेते हैं और इसके पीछे साइड से हम लोग देते हैं। तो इसके बारे में भी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। अभी हम लोग देखें कि हमारे पास क्या है फ्रेंड्स, एक हमारे पास trip oil S O V है और दूसरा क्या है फ्रेंड्स हमारे पास start-up oil S O V है। तो दोनों का डायग्राम मैंने यहाँ पे बना दिया, यानी फ्रेंड्स वो कैसे फ्लो करता है उसका मैंने यहाँ पे डायग्राम बना दिया। तो फ्रेंड्स यह क्या है हमारा एक Directional control valve है। तो Directional control valve क्या है फ्रेंड्स, कैसे काम करता है, उसके बॉक्स को कैसे पहचानेंगे, उसके लिए मैं ऑलरेडी वीडियो अपलोड किया हूं। अगर वीडियो अभी तक नहीं देखे होंगे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस वीडियो का लिंक दे दूंगा, प्लीज पहले उस वीडियो को देखिए, उसके बाद फ्रेंड्स आपको ये चीज समझ में आएगा। और क्योंकि यह जो है फ्रेंड्स बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये हमारा E S V का वर्किंग प्रिंसिपल समझने के लिए, इसलिए फ्रेंड्स आपको Directional control valve के बारे में बहुत अच्छे तरह से आना चाहिए। तो देखिए फ्रेंड्स यह क्या है हमारा, इसमें देखिए फ्रेंड्स आपको दो बॉक्स दिख रहा होगा, यह जो ब्लू एक ये बॉक्स हो गया, एक ये बॉक्स हो गया। सिमिलरली फ्रेंड्स ये भी क्या हमारा दो बॉक्स है। अगर पॉट की बात करेंगे तो पॉट कितना है फ्रेंड्स, एक पॉट यहाँ पे है, एक पॉट यहाँ पे, और इधर क्या है फ्रेंड्स हमारा एक ही पॉट है। तो एक बॉक्स में पॉट कितना है फ्रेंड्स, तीन पॉट है। तो अगर इसका नेमिंग की करेंगे तो क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, हमारे पास थ्री पॉट है, तो इसको हम लोग लिख देते हैं थ्री, और डायरेक्शन कितना है, कितना पोजीशन चेंज कर रहा है, तो एक बॉक्स दो बॉक्स, तो three by two directional control valve. तो फ्रेंड्स यह जो हमारा S O V है यह क्या है, trip oil S O V या हमारा start-up oil S O V क्या है, three by two directional control valve है। यानी फ्रेंड्स इस valve को हम लोग दो टाइप से डायरेक्शन चेंज कर सकते हैं। यानी कि फ्रेंड्स यह जो कंडीशन है उसके बारे में हम लोग थोड़ा सा स्टडी कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स इसमें दो कंडीशन है, एक ये कंडीशन है और एक ये कंडीशन, सिमिलरली इसमें भी है। तो फ्रेंड्स यह जो कंडीशन है यह क्या हमारा एनर्जाइज कंडीशन है, यह भी क्या हमारा एनर्जाइज कंडीशन है। और फ्रेंड्स ये जो नीचे वाला कंडीशन है वह क्या हमारा डी एनर्जाइज कंडीशन है। यानी फ्रेंड्स जब हम लोग इस S O V को एनर्जाइज करेंगे तो हमारा जो पैसेज रहेगा वो ये वाला ओपन हो जाएगा। यानी फ्रेंड्स इस कंडीशन में अब आप देखिए कि क्या होता है। तो देखिए फ्रेंड्स आपको यहां से जब हम लोग इस S O V को एनर्जाइज करेंगे, जब हमारा S O V एनर्जाइज करेंगे तो ऑयल जो है फ्रेंड्स हमारा यहां से इन होगा और यहां से आउट होगा, और फ्रेंड्स ये जो हमारा रास्ता है क्या है, इंटरप्ट है। लेकिन फ्रेंड्स इस कंडीशन में देखेंगे यानी डबल टू टू जीरो की कंडीशन में देखेंगे यानी trip oil S O V की देखेंगे तो फ्रेंड्स हमारा इधर से ऑयल इन करेगा और फ्रेंड्स यहां से हमारा आउट करेगा और ये जो पॉट है हमारा बंद रहेगा। तो इससे मतलब क्या हुआ फ्रेंड्स कि जब हम लोग <clears throat> ये जो S O V को एनर्जाइज जब करेंगे तो यह क्या करेगा, हमारा स्टॉप कंडीशन में रहेगा, और यह जो एनर्जाइज करेंगे तो हमारा यह क्या रहेगा, ओपन कंडीशन में रहेगा। मतलब क्या हुआ कि जो हमारा trip oil S O V है जब हम लोग इसको एनर्जाइज करेंगे तो यह जो valve है हमारा क्या होता है, क्लोज हो जाता है, यानी एनर्जाइज टू क्लोज ये होता है। और इसकी अगर बात करेंगे यानी start-up ऑयल की बात करेंगे तो एनर्जाइज टू ओपन, यानी फ्रेंड्स जब हम लोग इसको एनर्जाइज करेंगे, यानी इस पोजीशन में हम आप लोग देखिए तो इस पोजीशन में क्या होगा फ्रेंड्स, हमारा ऑयल जाएगा। तो फ्रेंड्स इनिशियली जब हम लोग E S V को रीसेट करते हैं, सारा पैरामीटर हमारा हेल्दी हो गया, टेम्परेचर प्रेशर वगैरह सब चीज हेल्दी हो गया, तो हम लोग क्या करते हैं, E S V को लास्ट में क्या करते हैं, हमको ओपन करना पड़ता है। तो उस कंडीशन में जैसे हम लोग E S V को रीसेट करते हैं तो फ्रेंड्स क्या होता है, ये जो हमारा दोनों एसओवीज हैं यह क्या होता है, एनर्जाइज हो जाता है। तो फ्रेंड्स अब आप देखिए जब एनर्जाइज होगा तो क्या होगा फ्रेंड्स, हमारा जो ऑयल है वह क्या होगा, जो हमारा ट्रिप लीवर से जो ऑयल है यानी डबल टू फाइव जीरो से जो ऑयल है फ्रेंड्स हमारा कहां जाएगा, इसमें सप्लाई होगा। लेकिन फ्रेंड्स इसमें सप्लाई नहीं होगा क्योंकि यह जो सप्लाई वाला जो है हमारा बंद है और यह क्या है हमारा रिटर्निंग valve ओपन है। तो अभी देखिए क्या होगा फ्रेंड्स, तो हमारा क्या है दोनों सोलेनॉइड क्या है एनर्जाइज कंडीशन में, तो एनर्जाइज में ये वाला क्या है हमारा क्लोज कंडीशन हो गया, ये ओपन कंडीशन में। तो जो हमारा ट्रिप लीवर से जो हमारा ऑयल आ रहा है वह कहां जाएगा फ्रेंड्स, हमारा स्टार्टअप ऑयल में जाएगा। तो फ्रेंड्स यह जो स्टार्टअप ऑयल है वह हमारा कहां जाएगा, तो देखिए फ्रेंड्स स्टार्टअप ऑयल हमारा यहां से एंटर करता है। तो फ्रेंड्स स्टार्टअप ऑयल जब यहां से एंटर करेगा तो देखिए इन दोनों के बीच यह क्या हमारा टेस्ट piston और ये जो हमारा दिख रहा है फ्रेंड्स पीछे, यह क्या करेगा, यहां पे फोर्स एग्जर्ट करेगा, यहां पे फोर्स क्या करेगा, एग्जर्ट करेगा। तो यह ब्लैक वाला क्या है फ्रेंड्स, piston है, piston के अंदर स्प्रिंग है और ये कैप है। तो इसको piston को क्या करेगा,
आगे की तरफ लाएगा और piston आगे की तरफ आएगा तो।
तो स्प्रिंग क्या होगा फ्रेंड्स, कंप्रेस होगा और piston जो है हमारा फ्रेंड्स टॉप मोस्ट पोजीशन में आ जाएगा। यानी फ्रेंड्स यहां पे हमारा जो ये piston है फ्रेंड्स यहां तक पूरा एकदम आके पूरा पैक हो जाएगा। तो उस कंडीशन में हम लोग इंश्योर करेंगे जो हमारा ये valve है पूरा फुल्ली तरह से क्या है फ्रेंड्स हमारा क्लोज है। जैसे हमारा स्टार्टअप ऑयल इस piston के पीछे की तरफ आएगा तो क्या करता है, एक फोर्स क्रिएट करता है जिसके वजह से piston फ्रेंड्स हमारा आगे की तरफ मूव करता है और ये जो हमारा piston डिस्क है इससे पूरा कनेक्ट हो जाता है। तो फ्रेंड्स जैसे कनेक्ट होता है तो स्प्रिंग क्या होता है, पूरा कंप्रेशन फोर्स होता है। तो फ्रेंड्स इधर ऑयल क्या है एक प्रेशराइज है, तो स्प्रिंग के पास क्या होगा, पूरा कंप्रेशन फोर्स होता है। और साथ ही साथ क्या होता है फ्रेंड्स कि हमारा जैसे हमारा ये आगे की तरफ मूव करता है तो यहां पे हमारा क्या है पॉट ओपन रहता है, क्योंकि फ्रेंड्स यह देखिए Directional control valve क्या है एनर्जाइज टू क्लोज है। यानी फ्रेंड्स अभी क्या है यहां से जो भी ऑयल अगर रिमेनिंग ऑयल होगा फ्रेंड्स तो वो क्या होगा हमारा इस पैसेज, ये हमारा पैसेज ओपन है और यहां से क्या होगा हमारा ड्रेन हो जाएगा। लेकिन फ्रेंड्स यह क्या है हमारा एनर्जाइज कंडीशन में। अब क्या होगा कि जो हमारा स्टार्टअप ऑयल का प्रेशर जैसे हमारा जो कंट्रोल ऑयल प्रेशर है फ्रेंड्स उतना आ जाएगा, मान लीजिए आठ के जी है तो जैसे हमारा इसका प्रेशर आठ के जी आएगा, यानी पीछे से जैसे हम लोग आठ के जी का प्रेशर एग्जर्ट करेंगे तो हम लोग इंश्योर हो जाता है, E S V इंश्योर हो जाता है कि ये जो हमारा piston है और ये piston डिस्क है दोनों क्या है एक दूसरे से सट गया और स्प्रिंग के अंदर कंप्रेशन फोर्स आ गया है। तो फ्रेंड्स उसके बाद जैसे यहाँ पे आठ के जी प्रेशर इसका आएगा स्टार्टअप ऑयल का, तो फ्रेंड्स यहाँ पे एक टाइमर सेट किया जाता है जिसके वजह से सिग्नल क्या होता है इनिशिएट होता है और वो सिग्नल क्या करेगा फ्रेंड्स, ये जो हमारा एस ओ वी है यानी ट्रिप एस ओ वी को क्या करता है ट्रिप कर देता है।
जैसे इसका आठ केजी प्रेशर आएगा, यानी डबल टू टू वन का जो प्रेशर है वो क्या, यानी स्टार्टअप ऑयल का प्रेशर जैसे हमारा आठ केजी आएगा तो फ्रेंड्स ये जो हमारा triple two zero S O V यानी ट्रिप एसओवी का क्या करता है, डी एनर्जाइज करता है। यानी फ्रेंड्स जो हमारा ये वाला कंडीशन था, अब ये हट के हमारा जो valve का कंडीशन आएगा अब यहां पे आएगा। तो फ्रेंड्स अब क्या होगा, देखिए यहां से हमारा जो ऑयल का प्रेशर है अब क्या करेगा, अब इधर जाएगा, ठीक है। तो यहां पे क्या है फ्रेंड्स, हमारा ऑयल निकलेगा। तो अब जो हमारा ये वापस ऑयल आ रहा था, डी एनर्जाइज होने के बाद ऑयल हमारा इधर से एग्जर्ट करेगा। तो देखिए फ्रेंड्स इसका जो पैसेज है ये क्या है, पूरा हमारा पूरा ये क्या है, पूरा कनेक्टेड है। तो हमारा इसका जो पैसेज है वो कहाँ है, यहाँ पे आएगा। तो फ्रेंड्स ये क्या है हमारा piston डिस्क पे, अब ये जो हमारा trip oil है क्या करेगा, फोर्स करेगा। तो trip oil जैसे इधर फोर्स करता है फ्रेंड्स, जैसे इसका प्रेशर बढ़ने लगता है और इसका प्रेशर जैसे आठ केजी प्रेशर आ जाता है, तो फ्रेंड्स यह भी क्या करता है, एक सिग्नल प्रोड्यूस करता है, सिग्नल इनिशिएट करता है, जिसके वजह से जो हमारा ये स्टार्टअप ऑयल है, जो हमारा डबल टू टू वन का जो एसओवी है फ्रेंड्स, इसको क्या करता है, डी एनर्जाइज करता है, यानी इस पोजीशन पे ला देगा। तो फ्रेंड्स इस पोजीशन में ला देगा तो जो भी यहाँ पे ऑयल है, देखिए फ्रेंड्स अब क्या होगा, यहां से अब हमारा जो ऑयल इन कर रहा था अब क्या करेगा फ्रेंड्स, यहां से ऑयल आउट करेगा, यानी पीछे साइड में जो भी प्रेशर था ऑयल का वह क्या होगा फ्रेंड्स, यहां से आएगा और कहां जाएगा फ्रेंड्स, हमारा टैंक में चला जाएगा। तो फ्रेंड्स देखिए क्या चीज हुआ कि सबसे पहले हम लोग स्टार्टअप ऑयल का जैसे आठ केजी प्रेशर आया तो क्या होगा फ्रेंड्स, एक वहां पे सिग्नल प्रोड्यूस हुआ, जिसके वजह से हमारा ट्रिप एसओवी क्या होगा, डी एनर्जाइज होगा। डी एनर्जाइज का मतलब कि अब ऑयल जो है हमारा इधर से जाएगा और इसको क्या करेगा, पीछे की तरफ धक्का देगा। जैसे हमारा इसका ट्रिप एसओवी का प्रेशर आठ केजी प्रेशर आ गया, आठ K G per centimetre square pressure आ गया, तो फ्रेंड्स यह क्या करेगा, ये भी अब क्या करेगा, एक सिग्नल इनिशिएट करेगा, जिसके वजह से हमारा ये जो एसओवी है उसको बंद हो गया। तो फ्रेंड्स अभी क्या हो गया, हमारा दोनों एसओवी बंद हो गया। पहले दोनों एसओवी चालू था, अभी हमारा दोनों एसओवी बंद हो गया। तो फ्रेंड्स ये जो एसओवी है हमारा जब बंद रहता है तभी हमारा ऑयल का सप्लाई जो है इधर जाता है। तो फ्रेंड्स अभी जो हमारा सप्लाई है ट्रिप ऑयल जो है वो हमारा कहां जा रहा है, ईएसबी में जा रहा है। तो फ्रेंड्स जैसे हमारा ईएसबी के पीछे से हमारा ये जो डी एनर्जाइज की वजह से जो हमारा ऑयल जा रहा है, trip oil जो जा रहा है, तो फ्रेंड्स इसको क्या करेगा, पीछे की तरफ जाएगा और यहाँ पे जो हमारा स्टार्टअप ऑयल है वो क्या होगा, ड्रेन हो रहा है, ड्रेन होकर टैंक में आ रहा है। तो फ्रेंड्स इधर का प्रेशर रिड्यूस होगा और इधर का प्रेशर इंक्रीज होगा। तो क्या करेगा, ये जो trip oil है इसको पीछे की तरफ धक्का देगा, लेकिन कम अभी जो स्प्रिंग है वो भी फुली फुल्ली कंप्रेस्ड है, फुल्ली कंप्रेस्ड है स्प्रिंग अभी भी हमारा फुल कंप्रेस्ड है, यानी डिस्क piston हमारा एक एज अ piston वर्क करने लग रहा है और ये हमारा पीछे की तरफ जैसे जाता है तो हमारा ये जो valve डिस्क है ये भी पीछे की तरफ जाता है और हमारा ईएसबी जो है फ्रेंड्स हमारा ओपन हो जाता है। तो फ्रेंड्स अभी हम लोग समझ लिए कि कैसे हम लोग इसको ओपन करते हैं, ईएसबी को अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो फ्रेंड्स अब क्या होता है कि इनकेस हमारा किसी भी इमरजेंसी कंडीशन में क्या होता है, ये जो trip oil है हमारा मान लीजिए फ्रेंड्स इंटरप्ट हो गया, जैसे हमारा double two double two S O V जो मेन एसओवी है वो क्या हुआ, मान लीजिए फ्रेंड्स किसी भी इमरजेंसी कंडीशन में उसको इंटरप्ट दिया जाता है, वो ट्रिप हो गया, यानी ऑयल का सप्लाई कट हो गया। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ऑयल का सप्लाई क्या होगा, कट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ऑयल का प्रेशर यहाँ पे क्या होगा, रिड्यूस होगा। तो जैसे रिड्यूस होगा तो स्प्रिंग के अंदर क्या होगा, कंप्रेशन फोर्स बहुत ज्यादा एग्जर्ट किया है, इस ऑयल के प्रेशर की वजह से यहाँ पे कंप्रेशन फोर्स बहुत ज्यादा है। तो फ्रेंड्स ये क्या करेगा, इसको पूरा एकदम बहुत तेजी से पूरा बाहर की तरफ एग्जर्ट करेगा। तो जो भी ऑयल है फ्रेंड्स यहां से ड्रेन होना, ये तो हमारा पूरा पॉट ये बंद है क्योंकि हमारा ये डी एनर्जाइज कंडीशन में है, तो ये कुछ नहीं होगा फ्रेंड्स। यहाँ पे जैसे प्रेशर कम होगा तो ऑयल जो है फ्रेंड्स हमारा इधर से आके यहां से इस ड्रेन ऑयल से क्या होता है, ड्रेन हो जाता है। और फ्रेंड्स हमारा जो ये valve है पूरा हमारा स्टॉप कंडीशन में आ जाता है। तो फ्रेंड्स Emergency Stop Valve को कैसे ओपन और कैसे क्लोज होता है उसके बारे में हम लोग अभी समझ लिए। उम्मीद करता हूं यह वीडियो आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर मेरा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा, इंफॉर्मेटिव लगा, तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर मेरे चैनल power plant discussion में आप लोग नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए friends, thank you, thank you so much.